A very good morning to all of you. I am Doctor Ranjeeta and you all are welcome to StudyIQ. आज के इस क्लास में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं क्लास 10 साइंस NCERT के चैप्टर नंबर 8 के बारे में। सो, इस चैप्टर में हम लोग पढ़ रहे हैं how do organism reproduce. तो हम रिप्रोडक्शन के बारे में इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं। अगर आप लोगों का कोई स्पेसिफिक सवाल है तो आप मुझे मेल कर सकते हैं। This is my Instagram link और ये टेलीग्राम चैनल का लिंक है, जिस इस टेलीग्राम चैनल पर जाकर आप सभी चैप्टर्स की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं क्लास 6, 7, 8 और 9 साइंस NCERT के लेक्चर्स को देखना तो उन सब के लिंक भी यहाँ पे दिए गए हैं। जब आप मेरा चैनल ज्वाइन करें तो कृपया मेरे नाम का स्पेलिंग ज़रूर चेक कर लें। This is my channel. <clears throat> तो इस चैप्टर में हम लोग बात कर रहे हैं कि हमें रिप्रोडक्शन क्या होता है और क्या समझने से पहले हमने बात की फर्स्ट पार्ट में कि रिप्रोडक्शन की ज़रूरत क्यों पड़ती है। Why do organism reproduce at all, reproduction क्यों ज़रूरी है, रिप्रोडक्शन का क्या महत्व है, हमने इसके बारे में बात किया। हमने फर्स्ट पार्ट में ये बात किया कि रिप्रोडक्शन से क्या हो रहा है, इससे जो सिमिलर तरीके की कॉपीज़ बन रही हैं, नॉट सेम बट सिमिलर। हमने बात किया कि जब जो डिप्लॉयड सेल जब डिवाइड होता है, हैप्लॉइड सेल में बनता है, तो उसमें डीएनए जब डिवाइड होता है, सिंगल सेल में आता है, सिंगल स्ट्रैंड में आ जाता है, तो उस टाइम क्या होता है, बहुत सारे वेरिएशंस होते हैं। वो बिल्कुल एग्जैक्ट कॉपी नहीं बनता, उसमें वेरिएशंस आ जाते हैं। तो हमने बात किया कि वेरिएशन की ज़रूरत क्यों पड़ती है, इवोल्यूशन क्या होता है, हमने उसके बारे में भी बात किया। फिर हमने बात किया इस चैप्टर में एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन के बारे में, जिसमें हमने फिजन क्या होता है इसके बारे में बात किया, फ्रेगमेंटेशन, बडिंग, रीजनरेशन और स्पोर फॉर्मेशन के बारे में, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, टिश्यू कल्चर, इन सब के बारे में हमने बात किया। सो, आज जो है हम बात करेंगे अबाउट द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होता है? अभी तक हमने एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन के बारे में बात किया, जिसमें हमने सिंगल सेल और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में किस तरीके से रिप्रोडक्शन होता है एसेक्सुअली, मतलब without involving sex organs and without involving sex cells. Okay, तो हम जब उस तरीके से होता है तो हम उसे एसेक्सुअल कहते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होता है वो हम इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। देखिए, हमें अभी तक हम जानते हैं, हम लोग फेमिलियर हैं with the mode of reproduction that depends on the involvement of two individual before a new generation can be created. ये हम जानते हैं, हमने क्लास 8 और क्लास 9 में पढ़ा है कि अगर सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है अगर, तो हमें एक मेल और एक फीमेल की ज़रूरत है, मदर एंड फादर की। ओके, अगर हम मदर और फादर की बात करें तो फादर और मदर की हमें ज़रूरत पड़ती है दो लोगों की, तब जो है सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन जिससे जाइगोट बनता है और जो कि फुल फ्लेजेड इंडिविजुअल में ग्रो करता है। This we know by this time.
अगर हम बात करते हैं कि एक ही स्पीशी के एक ही पार्ट की, फॉर एग्जाम्पल बुल्स की अगर हम बात करें, सिर्फ हैंस की बात करें, तो क्या उससे नया इंडिविजुअल आ सकता है? नहीं आ सकता, नेचुरली तो नहीं आ सकता। ओके, अगर सिर्फ एक मेल पार्टनर, एक स्पीशी के सिर्फ मेल, मेल, मेल की बात की जाए या उसी स्पीशी के सिर्फ फीमेल की बात की जाए, तो नेचुरल तरीके से तो नया इंडिविजुअल नहीं आ सकता। ओके, अननेचुरल तरीके से आ सकता है, आर्टिफिशियली लैब में आ सकता है, बट अगेन डिपेंड ये करता है जब भी रिप्रोडक्शन होता है तो एक सबसे पहली जो important बात होती है जो कि ध्यान रखी जाती है वो ये होती है कि जो ऑफ स्प्रिंग है that should be, that should not be sterile, वो फर्टाइल होना चाहिए। जो भी रिप्रोडक्शन से जो बाय प्रोडक्ट बन रहा है वो स्टेराइल नहीं होना चाहिए, वो फर्टाइल होना चाहिए। तो जब भी आर्टिफिशियली भी जब भी क्रिएट किया जाता है कोई भी नया ऑर्गेनिज्म, तो उसको ये देखना पड़ता है कि वो जो है वो फर्टाइल होना चाहिए। जैसे कि आपने, मैंने आपको पहले भी बताया था म्यूल के केस में एंड हिनी के केस में, म्यूल जो होता है, जो खच्चर होता है, वो जब जैसे कैसे प्रोड्यूस किया जाता है वो <clears throat> इसमें क्या होता है, एक हॉर्स और एक डोंकी इन्वॉल्व होता है, ठीक है। बट क्योंकि ये डिफरेंट स्पीशीज़ होती हैं तो जो इसके जो ऑफ स्प्रिंग हुआ, जो इसका बाय प्रोडक्ट होते हैं, वो कई बार स्टराइल होते हैं, ठीक है। तो ये देखना पड़ता है कि जो भी नया इंडिविजुअल बन रहा है वो स्टराइल नहीं होना चाहिए। क्रॉस तभी होगा जब उसकी, अ, फर्टिलिटी मेंटेन रहेगी, तभी वो सक्सेसफुल क्रॉस है। So we were just talking about एक ही स्पीशी के एक ही तरीके का मेल या एक ही तरीके का फीमेल जो है सिंगल हैंडेडली रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं। ओके, हमें बोथ मेल और फीमेल दोनों की ज़रूरत होती है जनरेशन को आगे प्रोपोगेट करने के लिए। Why the sexual mode of reproduction? अब हमें सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की ही ज़रूरत क्यों पड़ी? नेचर में जब एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन था तो why not that only, uh, existed? ये क्यों आया? सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन आया ही क्यों नेचर में? हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं। <clears throat> जो क्रिएशन होती है of the two cells from one, two new cells from one involves copying of DNA. ये हमने अभी पढ़ा था पार्ट वन में। एक सेल होती है, उससे डीएनए कॉपी होके दो सेल्स बन जाती हैं, ठीक है, as well as of the cellular apparatus. Cell DNA तो कॉपी होता है, पूरा का पूरा सेलुलर अपरेटस भी कॉपी होता है ना। तो जो डीएनए कॉपिंग मैकेनिज्म है, हमने क्या नोट किया था, वो क्या था, can not be absolutely accurate and resultant errors are source of variation in the population of organism. ये हमने पार्ट वन में बात किया कि भाई जब भी डिवीजन हो रही है ना तो वो एग्जैक्ट कॉपी नहीं बन रही है, उसके अंदर वेरिएशन आ रही है, आ रही है वेरिएशन। उसी वेरिएशन से हमने बात किया कि भाई वो इवोल्यूशन का प्रोसेस है, तो दैट इज देयर। तो जो जितने इंडिविजुअल ऑर्गेनिजम्स हैं can not be protected by variation, But in a population variation are useful for ensuring the survival of the species that we know. हमने फर्स्ट पार्ट में डिस्कस कर लिया। इसलिए it would be therefore make sense if organism came up with a reproductive mode that allowed more and more variation to be generated. एक तो हमने देखा कि जब हमारी डिप्लॉयड सेल से हैप्लॉइड सेल्स बन रही थी, एक सेल थी, डिप्लॉयड सेल थी एक, ठीक है, इसके अंदर दो स्ट्रैंड्स थे, इसी के अंदर मैंने आपको बताया इसके अंदर हैप्लॉइड सेल्स बन रही थी, इनकी कॉपी बन के सिंगल सिंगल स्टैंडर्ड आ गए थे गैमीट्स बनने के लिए। तो गैमीट्स में डिप्लॉयड की बजाय हैप्लॉइड सेल हो गई, एक तो यहीं पे वेरिएशन हो गई। सेकेंड जो वेरिएशन होती है, अब ये वाली जो हैप्लॉइड सेल है, ये मान लीजिए एक मदर है, एक फादर है, या मेल फीमेल बोल लो, तो उसकी एक सेल के साथ कंबाइन होगा तब जाइगॉट बनेगा। तो सेकेंड वेरिएशन यहाँ पर आ रही है। हमें नहीं पता कि मदर की कौन सी सेल के साथ कंबाइन हो रहा है, कौन से करेक्टर्स आ रहे हैं उस सेल के अंदर, कौन से क्रोमोसोम्स, कौन सा डीएनए आ रहा है, और फादर के कौन सा कौन क्रोमोसोम, कौन सा डीएनए आ रहा है। तो वेरिएशन की कितनी पॉसिबिलिटी है। अगर आप परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन प्रोबेबिलिटी की बात करते हैं तो प्रोबेबिलिटी बहुत हाईएस्ट चली जाएगी, पता नहीं कितने कॉम्बिनेशंस बन सकते हैं। तो ये स्पर्म का काउंट कितना ज़्यादा होता है, मिलियंस ऑफ स्पर्म, ठीक है, एग के केस में एक ही होता है, बट स्पर्म्स कितने होते हैं मिलियंस में, तो कितने तरीके के कॉम्बिनेशन पॉसिबल है। तो वेरिएशन कहाँ से आ रही है? वेरिएशन पहली तो वहीं पे आ रही है जहाँ पे सेल्स डिवाइड हो रहे हैं। सेकेंड वेरिएशन आ रही है जब ऑर्गेनिजम्स जो है इट वुड दो, अ, इंडिविजुअल्स के जो सेल्स हैं वो कंबाइन हो रहे हैं, तो वहाँ पे भी वेरिएशन जनरेट हो रही है। Okay, while DNA copy mechanism are not absolutely accurate, they are precise enough to make generation of variation a fairly slow process. DNA की जो डिवीजन से बन रही थी वेरिएशन वो तो बहुत स्लोली हो रही थी, लेकिन if the DNA copying mechanism were to be less accurate, many of the resultant DNA copy would not be able to work with the cellular apparatus and would die. So how can the process of making variants be speed up? Each new variation is made in a DNA copy that already has variation accumulated to from previous generation. अब क्या हो रहा है, एक तो जो सेल्स डिवाइड हो रही थी, वन सिंगल सेल जब दो सेल्स में डिवाइड हो रही थी तब तो वेरिएशन आ ही रही थी, लेकिन ये थोड़ी स्लो आ रही थी। ये जनरेशन से जनरेशन इसके अंदर थोड़ी वेरिएशन आ गई, फिर जब इसका डिवीजन होगा तो फिर इसके अंदर वेरिएशन आएगी, जो नया इंडिविजुअल बनेगा, फिर वेरिएशन, फिर वेरिएशन आती जाएगी। Thus, two different individual in a population would have a quite different patterns of accumulation of variation. अलग-अलग होंगे। Since all these variation are in living individual, it is assured that they do not have any जितने भी वेरिएशन आ रहे हैं वो सब जिंदा है ना, तो इतना बुरा इफेक्ट तो है नहीं। अगर बहुत ज़्यादा वेरिएशन से प्रॉब्लम होती तो ये सारे के सारे लोग मर चुके होते, species. Combining variation from two or more individual would thus create new combination of variants. हम बात क्या कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की ज़रूरत ही क्यों है, हम उसकी बात कर रहे हैं। क्योंकि एक सिंगल सेल जब डिवाइड हो रही है उस टाइम पे भी वेरिएशन हो रहे हैं, ओके, डीएनए लेवल पे वेरिएशन हो रहे हैं, है ना। एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन में भी ये बहुत स्लो हो रहे हैं क्योंकि सिंगल सेल इन्वॉल्व है, मतलब सिंगल ऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व है। बट अब आप ये बात सोचिए कि अगर आपने मेल और एक फीमेल अलग अलग दो इंडिविजुअल बना दिए, उनकी सेल्स डिवाइड हो रही हैं, उसमें वेरिएशन हो रही है डीएनए में, और फिर वो दोनों कंबाइन होकर एक नया इंडिविजुअल बनाते हैं, वेरिएशन की पॉसिबिलिटी देखिए कितनी ज़्यादा बढ़ चुकी है। ट्रिमेंडसली वेरिएबल करेक्टर्स उसके अंदर आ जाएंगे, बट बॉडी डिज़ाइन सेम रहेगा, बेसिक स्ट्रक्चर सेम रहेगा क्योंकि स्पीशीज सेम है, ओके, लेकिन वेरिएशन बहुत ज़्यादा आ जाएंगी। तो इसीलिए सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की ज़रूरत पड़ी, ताकि ज़्यादा वेरिएशन लाने के लिए एक की बजाय दो इंडिविजुअल, दो जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो इन्वॉल्व होने चाहिए, ताकि वेरिएशंस और बढ़ जाएं। तो इसलिए आया sexual mode of reproduction. Each combination would be novel since it would involve two different individuals. The sexual mode of reproduction incorporates such process of combining DNA from two different individuals during reproduction, but this creates a major difficulty. If the new generation is to be combination of DNA copies from two pre-existing individuals, then each new generation will end up having twice the amount of DNA. बात ये हो रही थी कि हर एक जो, जो डीएनए है, कॉपी जो बन रही है, अगर वो पहले वाले इंडिविजुअल से लेता जाएगा तो क्या हो जाएगा, डबल डबल हो जाएंगी कॉपी। लेकिन मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि वो डिप्लॉयड नहीं होती, वो हैप्लॉइड हो जाती है। ये प्रॉब्लम भी सॉल्व कर दी गई। अगर मान लीजिए वो डबलिंग करके डबल डबल कॉपी आते जाएंगे तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। लेकिन होता क्या है, जब भी सेल डिवाइड होती है, डिप्लॉयड से वो हैप्लॉइड में बन जाती है, हैप्लॉइड एक स्ट्रैंड रह जाती है। यही मैंने, यही वो बात कर रहे थे। तो ये जो मैसअप है इसको कंट्रोल करने के लिए cellular apparatus by DNA, we have seen earlier that organism become more complex and specialised tissues increase हो जाएंगे उसके अंदर। So one solution that many multi level organism have found for the problem mention above is have a special lineage of cells in specialized organ which have only half the number of chromosome. ठीक है, जब भी सेक्स ऑर्गन्स में जब गैमीट्स फॉर्मेशन होती है, गैमीट्स जब फॉर्म होते हैं उसके अंदर डिप्लॉयड, ये डिप्लॉयड सेल है जिसके अंदर दो स्ट्रैंड्स ऑफ क्रोमोसोम्स हैं, हैप्लॉइड बन जाती है सेल, हैप्लॉइड सिंगल स्ट्रैंड आ जाती है, सिंगल स्ट्रैंड आ जाती है ताकि एक स्ट्रैंड यहाँ फादर से, एक स्ट्रैंड मदर से मिलके एक सिंगल सेल फिर से डिप्लॉयड बन जाए, क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर डिप्लॉयड सेल्स होती हैं। सिर्फ हैप्लॉइड सेल्स कहाँ होती हैं? सिर्फ और सिर्फ गैमीट्स जहाँ पे बनते हैं, स्पर्म एंड ओवम जहाँ पे बनते हैं, सिर्फ वहाँ पे सिंगल सेल बनती है, स्पर्म्स और ओवम की सेल बस, और सारी की सारी सेल हमारी हैप्लॉइड होती हैं।
सॉरी डिप्लॉयड होती हैं, डबल स्ट्रैंडेड, ठीक है, सिर्फ ये सेल्स हैप्लॉइड होती हैं। तो ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व की गई? ये प्रॉब्लम सॉल्व हुई, स्पेशलाइज सेल्स बनी इंडिविजुअल्स के अंदर, जो भी, अ, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म थे, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म थे, उनके अंदर स्पेशलाइज सेल बनी। वो जो स्पेशलाइज सेल थी वो सिंगल क्रोमोसोम्स की लेयर थी उसके अंदर, और half the amount of DNA था। तो ये जब दोनों कंबाइन होती हैं, this achieved by the process called meiosis, जो मैं आपको बार-बार ये करके दिखा रही हूँ, ये मियोसिस है, मियोसिस जो कि सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअल सेल्स में होता है गैमीट्स फॉर्मेशन के लिए। बाकी की सारी बॉडी हमारी कैसे ग्रो करती है, हमारी स्किन, हमारी बाकी के ऑर्गन्स, वो कैसे ग्रो कर रहे हैं, उनके अंदर माइटोसिस हो रहा है, ठीक है। वो जो सेल्स नॉर्मल जो डिवीजन होती है सेल्स के अंदर वो होती है माइटोसिस। माइटोसिस, माइटोसिस से डिप्लॉइड की डिप्लॉइड सेल्स रहती हैं। ये डिप्लॉइड सेल है, इसकी कॉपीज बनेंगी डिप्लॉइड, ठीक है, माइटोसिस में। मियोसिस सिर्फ होगा गैमीट्स फॉर्मेशन के लिए, जहाँ पे गैमीट्स फॉर्म होंगे। ये सारी बातें मैं आपको क्लास 9 में और क्लास 8 में पहले से पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। तो किसी को भी ये सोचने की ज़रूरत नहीं है कि मैं माइटोसिस और मियोसिस ये क्या पढ़ा रही हूँ, राइट। तो आप वहाँ जाके देख लेना। तो माइटोसिस कहाँ पे, मियोसिस कहाँ पे हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ उन स्पेशलाइज सेल में हो रहा है जहाँ पे गैमीट्स फॉर्मेशन हो रही है। और ये होता किस लिए है, ये इसलिए होता है ताकि जब जाइगॉट फॉर्मेशन हो तो वो डबल स्ट्रैंडेड डिप्लॉइड सेल वापस बन जाए, एक स्ट्रैंड फादर से मिले, एक स्ट्रैंड मदर से मिले, इसलिए ऐसा होता है। बाकी की पूरी बॉडी के अंदर जो ग्रोथ होती है, हमारी बॉडी के अंदर जो ग्रोथ होती है वो सारी की सारी माइटोसिस होती है, माइटोसिस जिसके अंदर डिप्लॉइड सेल की डिवीजन में डिप्लॉइड सेल्स बनते हैं। I hope you have understood this concept. तो वी वर टॉकिंग अबाउट कि हमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाले मोड की ज़रूरत ही क्यों पड़ी थी। हमें सेक्सुअल मोड के रिप्रोडक्शन की ज़रूरत इसलिए पड़ी थी कि हमको जो है डीएनए में वेरिएशंस चाहिए, नेचर को, नेचर को डीएनए में वेरिएशंस चाहिए। जो डीएनए के डिवीजन, सेल के डिवीजन से तो आ रही थी वेरिएशन, लेकिन ज़्यादा वेरिएशन कब आएगी, जब दूसरी सेल कंबाइन होगी, दूसरा इंडिविजुअल की सेल कंबाइन होगी। वो कैसे होगा, जब एक मेल और एक फीमेल पार्ट्स होंगे, एक मेल और फीमेल की सेल्स कंबाइन होगी। वो कैसे होगा, वो सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन में होगा, ठीक है। Thus when these germ cells from two individual combine during sexual reproduction to form a new individual, it results in re-establishment of the number of chromosomes and DNA content in the new generation. दोबारा से डिप्लॉयड बन जाता है क्रोमोसोम्स और दोबारा से डीएनए पूरा कंप्लीट हो जाता है, क्योंकि स्पर्म्स में एंड ओवम में हाफ हाफ रह गया था, ठीक है।
तो जब जाइगोट बनता है, zygote is to grow and develop into an organism which has highly specialized tissues and organ, then it has to have sufficient storage of energy for stores of energy for doing this. In very simple organism, it is seen that the two germ cells are not very different from one another or may even be similar. But human beings के केस में, हायर एनिमल्स के केस में क्या होता है, <clears throat> जो ये दो सेल्स आ रही हैं, जो गेमीट्स हैं, but as the body design become complex, the germ cells also specialize. Germ cells क्या हैं, क्या होती है जर्म सेल्स? जर्म सेल्स होती है sperm and ovum. Sperm male की जर्म सेल्स, ओवम फीमेल की जर्म सेल्स। जर्म सेल्स हैं ये। One germ cell is large ovum and contain the food stores while the other is small and likely to be motile. ये कौन है? जो स्मॉल है, जो मोटाइल है वो स्पर्म है, जो लार्ज है जिसके पास फूड स्टोर है इस प्रोसेस को आगे बढ़ाने के लिए वो है ओवम। ओवम कहाँ से आ रहा है? ओवम मदर से आ रहा है। और स्पर्म कहाँ से आ रहा है? फादर से आ रहा है। हम बात कर रहे हैं सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की। तो कन्वेंशनली क्या हो रहा है, जो motile germ cell is called male gamete and the germ cell containing store female gamete, उसको फीमेल गैमीट कहते हैं, जिसको हम बार बार क्या कह रहे हैं, ovum and sperm. So the needs to create these two different types of gametes give rise to differences in the male and female reproductive organ. इसीलिए मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, क्योंकि जो मेल रिप्रोडक्टिव, जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल है, ओवम है, उसकी सेल जो होगी वो थोड़ी बड़ी होगी, उसके अंदर स्टोर होगा जो वो जाइगोट है उसको थोड़ी देर के लिए सस्टेन कराने के लिए। ओके, तो ये था सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की क्यों ज़रूरत है, वो बात की थी हमने। तो सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की ज़रूरत ही इसलिए पड़ी ताकि हम जो है वेरिएशन नेचर में और क्रिएट कर पाएँ। तो सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन के लिए, क्योंकि एक सेल जब डिवाइड होती है तो उसके क्रोमोसोम जो हैं वो भी डिवाइड हो जाते हैं, तो क्रोमोसोम अगर डबल स्टैंडर्ड रह जाएँगे तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी, तो वो क्रोमोसोम भी हाफ नंबर हो जाते हैं और हाफ डीएनए परसेंटेज हो जाती है। तो जो हाफ हाफ जो होते हैं दोनों कंबाइन होते हैं, एक मेल एक फीमेल, तो ये दोनों के केस में सेम चलता है, प्लांट्स के केस में भी एनिमल्स के केस में भी। ठीक है, प्लांट्स के केस में भी आ, मेल और फीमेल ऑर्गन्स बन जाते हैं, एनिमल्स के केस में भी मेल और फीमेल ऑर्गन्स बन जाते हैं। राइट, इतना आपको समझ में आ गया होगा। Now we are moving towards the second topic which is sexual reproduction in flowering plants. पहले हमने बात की सेक्सुअल मोड रिप्रोडक्शन की ज़रूरत क्यों है, तो अब हम देखेंगे पहले सेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्लांट्स में फ्लावर्स के थ्रू कैसे होता है, फिर हम नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एनिमल्स के केस में कैसे होता है। ठीक है, तो first we will talk about sexual reproduction in flowering plant.
तो जो रिप्रोडक्टिव पार्ट होगा एंजियोस्पर्म का, एंजियोस्पर्म कौन होते हैं? फ्लावर, जिनके अंदर फ्लावर्स होते हैं, are located in the flower. हमने फ्लावर का स्ट्रक्चर पढ़ा था, आपको अच्छे से याद होगा, दो बार हम पढ़ चुके हैं। ये देखिए, ये फ्लावर है, हिबिस्कस का फ्लावर है जिसके अंदर मेल फीमेल पार्ट एक ही फ्लावर में है। ये देखिए स्टिग्मा, स्टाइल, पिस्टल और ये ओवरी, और ये क्या है? एंथर एंड फिलामेंट। ये स्टेमन है, स्टेमन कौन सा है? मेल पार्ट है। और ये कौन सा है? ये पिस्टल पूरा का पूरा, ये फीमेल पार्ट है। ये मैंने आपको याद भी कराया था क्लास नाइन में और क्लास एट में। आई हैव टोल्ड यू कि कम से कम सिर्फ इतना स्ट्रक्चर याद कर लो कि मेल पार्ट में क्या आता है और फीमेल पार्ट में क्या होता है। फीमेल पार्ट है पिस्टल जिसके अंदर स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी है। स्टिग्मा ये एक जो ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर है उसे स्टाइल कहते हैं, और ये ओवरी है। तो stigma, style and ovary, ovary जहाँ पे है तो फीमेल पार्ट है, तो स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी जिसको पिस्टल कहते हैं ये फीमेल पार्ट है, और एंथर एंड फिलामेंट स्टेमन जिसको कहते हैं ये मेल पार्ट है। ये तो आपको पता ही है, सेपल हैं, पेटल्स हैं। पेटल जो कलर वाले हैं, सेपल जो ग्रीन ग्रीन कलर के हैं। तो ये फ्लावर का हमने स्ट्रक्चर पढ़ा था। तो ये फ्लावर का फीमेल पार्ट है, ये फ्लावर का मेल पार्ट है। तो इसके अंदर मेल पार्ट यहाँ पे रहता है और ये फीमेल ओवरी यहाँ पे है, ठीक है। तो अब प्लांट्स के केस में क्या हो रहा है देखिए, फटाफट हम देख लेते हैं। तो प्लांट के केस में जो रिप्रोडक्टिव पार्ट्स हैं कहाँ पे लोकेटेड हैं? फ्लावर में। तो the different parts of the flower, ये हम जानते हैं, sepal, petal, stamen, pistil. Stamen, pistil जो होते हैं रिप्रोडक्टिव फ्लावर हैं प्लांट के, जो जिसके अंदर जर्मन, जर्म सेल्स हैं, ठीक है। तो फ्लावर जो हो सकते हैं दो तरीके के फ्लावर्स हो सकते हैं, हमने पढ़ा था। यूनिसेक्सुअल फ्लावर भी हो सकते हैं और बाइसेक्सुअल फ्लावर भी हो सकते हैं। बाइसेक्सुअल फ्लावर मतलब हिबिस्कस, जिसका हमने डायग्राम देखा है ये, जिसके अंदर मेल और फीमेल पार्ट दोनों एक ही फ्लावर में है, उसे कहते हैं बाइसेक्सुअल फ्लावर, राइट। कुछ लेकिन प्लांट्स ऐसे होंगे जिसके अंदर मेल और फीमेल पार्ट जो होंगे अलग-अलग फ्लावर्स में होंगे, जैसे कि पपाया, पपीते का, वाटरमेलन, इन सब के केस में क्या होता है, घिया, इन सब में क्या होता है कि अलग-अलग होता है। <clears throat> मेल फ्लावर अलग होता है, फीमेल फ्लावर अलग होता है। अब दोनों फ्लावर्स अलग-अलग हैं, एक ही पेड़ पे लगे होंगे, एक ही प्ला-, प्लांट पे लगे होंगे। एक फी-, फीमेल प्लांट फ्लावर होगा जिसके अंदर फीमेल पार्ट है सिर्फ, एक मेल फ्लावर होगा जिसमें मेल पार्ट है सिर्फ। तो उस केस में रिप्रोडक्शन के लिए क्या ज़रूरत पड़ेगी, पॉलिनेशन के जो एजेंट्स होंगे ना वो उसके अंदर बड़े ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, जो कि यूनिसेक्सुअल फ्लावर है। तो यूनिसेक्सुअल फ्लावर के केस में पॉलिनेशन वाले एजेंट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जिसमें क्या-क्या आता है, हवा, जिसके अंदर मधुमक्खियाँ, तितलियाँ, हनी बीज, ये सब कुछ आता है उसके अंदर। वो जब तक आएंगे, वो एक फ्लावर पे फिर दूसरे फ्लावर पे बैठेंगे, तब तक जो मेल पार्ट है वो फीमेल पार्ट के ऊपर गिरना चाहिए, तभी जाके रिप्रोडक्शन होगा, तभी फर्टिलाइजेशन होगा, सॉरी, ठीक है। तो फर्टिलाइजेशन तभी हो पाएगा जब फीमेल और मेल पार्ट पास पास आएंगे। तो यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स के केस में, या आप अच्छे से समझ लीजिए, जिस ये स्टेटमेंट आपको एग्जाम में मिल सकता है कि जो यूनिसेक्सुअल फ्लावर है उसके केस में पॉलिनेशन एजेंट का जो इंपॉर्टेंस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि मेल और फीमेल पार्ट दोनों अलग-अलग फ्लावर में है। सोचिए जिसमें एक में ही है, जैसे ये एक ही में है, थोड़ी सी भी हवा चलेगी तो ये पॉलन, ये गिरे जाएंगे, पॉलन्स यहाँ पे गिर जाएंगे इधर, और ये यहाँ पे पहुँच जाएंगे, आराम से पॉलिनेशन हो जाएगी। बट जिसमें अलग-अलग हैं, मान लीजिए हवा नहीं चल रही है तो, और हनी भी, भी नहीं आ रही है, तितलियाँ भी नहीं आ रही है, कोई और, अ, और तरीके के, अ, वो बर्ड्स भी नहीं आ रहे हैं, तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी, ठीक है। तो ये जो पॉलन ग्रेन्स हैं जो येलोइश कलर के होंगे, इसको इसके बीच में आना ज़रूरी है, तभी वो फर्टिलाइजेशन हो पाती है। तो pistil in the centre of the flower is the female reproductive part, ठीक है। तो रिप्रोडक्टिव फीमेल वाले पार्ट में इसका गिरना बहुत ज़रूरी होता है, तो आप समझ गए होंगे। <clears throat> जो, जो ओवरी है, ओव्यूल, ये स्वॉलन है बॉटम में, क्यों? ताकि इसके अंदर खाना है। जब ये फर्टिलाइजेशन हो जाएगी, ovary contains ovule, each ovule has an egg cell. The male germ cell produced by pollen fuses with the female gamete present in the ovule. The fu-, this fusion of the germ cells or fertilization gives us the zygote which is capable of growing into a new plant. तो नया प्लांट कैसे बनता है? नया प्लांट बनता है जब ये, ये जो एंथर के अंदर जो पॉलन्स हैं, जब वो इसके अंदर गिर जाते हैं और ये दोनों कंबाइन हो जाते हैं, मेल और फीमेल पार्ट, तो इसमें इसको बोलते हैं फर्टिलाइजेशन, ठीक है। ये फर्टिलाइजेशन हो जाएगी, फर्टिलाइजेशन हो जाएगी तो न्यू प्लांट जो है, फ्रूट जिसको बोलेंगे, वो बन जाएगा। जो फूड के अंदर सीड्स होते हैं, वो सीड्स जो होते हैं वो केपेबल होते हैं नया प्लांट बनाने के लिए। तो ये किस तरीके से हो रहा है? ये हो रहा है जब पॉलिनेशन एजेंट ने, देखिए germination of pollen on stigma, pollen grains हैं ये, ये स्टिग्मा है, ये स्टाइल है, ये ओवरी है, इसके अंदर चला गया, फिर ये यहाँ पे क्या होने लग गया, पुल, ये देखो, ये देखो, ये धीरे धीरे एग बन गया, ये धीरे धीरे बड़ा होना शुरू हो गया। तो जब ये बड़ा हो जाता है, देखिए ये इसके कॉटिलिडन है, कॉटिलिडन्स के अंदर क्या होता है, फूड स्टोर होता है। ये फ्यूचर रूट बनेगी रेडिकल, ये फ्यूचर शूट बनेगा। ये देखिए ये चने की जैसा बन गया ना, कोई भी जो भी जिस चीज़ का भी प्लांट है वो उसी का फ्रूट बनेगा वहाँ पे, जो उसका फ्रूट बनेगा उसके अंदर पूरा स्टोर होगा और जो उसके बीज होंगे वो जर्मिनेशन के आगे काम आते हैं। ये देखो, the pollen needs to be transfer from stamen to stigma, ये हम जानते हैं। If transfer of pollen occur in the same flower it is refer to as self pollination. Self pollination किस में होगा अभी आप जानते हैं, अब अब इसमें रटने की कोई ज़रूरत नहीं है। सेल्फ पॉलिनेशन, सेम फ्लावर का अगर उसके अंदर जाता है तो उसे सेल्फ पॉलिनेशन कहते हैं। अगर दूसरे फ्लावर का पॉलन ट्रांसफ़र होता है तो उसे क्रॉस पॉलिनेशन कहते हैं, ठीक है।
तो this transfer of pollen from one flower to another is achieve by agent. कौन एजेंट हो सकते हैं? वाटर हो सकता है, एनिमल्स हो सकते हैं, विंड हो सकती है, इंसेक्ट्स हो सकते हैं, बर्ड्स हो सकते हैं। After pollen lands in the suitable stigma, it has to reach the female germ cell. For this a tube grows, style बोलते हैं, स्टाइल स्टिग्मा ऑन ओवरी, है ना, ये उसमें पहुंच जाता है। जब फर्टिलाइजेशन हो जाती है तो zygote divide several times to form embryo within the ovule. The ovule develops tough coat, this is gradually converted into a seed. The ovary grows rapidly and ripens to form a fruit. क्या बनेगा वो? फर्टिलाइजेशन जब हो जाएगी तो फिर वो बड़ा होता जाएगा साइज में और उसके बीज बन जाएंगे और फ्रूट बन जाएगा। Meanwhile the petal, sepal, stamen, ये सब क्या होगा? ये नीचे गिर जाएंगे। जो पेटल, सेपल, जो फूल था वो टूट जाएगा धीरे धीरे, वो गिर जाएगा और फ्रूट बन जाएगा। Have you ever observed any flower part still persisting in the fruit? ये देखना आप। The seed contains the future plant or embryo which develops into seedling under a appropriate condition. This process is known as germination. ठीक है, जो सीड होता है अगर उसे प्रॉपर कंडीशन मिल जाए तो वो सीड जर्मिनेट कर सकता है। तो ये होता है प्लांट में किस तरीके से सेक्सुअल जो है रिप्रोडक्शन हो रहा है। तो प्लांट के केस में हम पहले भी पढ़ चुके हैं, आज हमने पूरा डिटेल में समराइज किया है। प्लांट के केस में फ्लावर्स के थ्रू होता है sexual mode of reproduction. Asexual वाले हम पहले ही पढ़ चुके हैं। तो उसमें क्या होता है, उसके अंदर स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी होती है। स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी क्या है? Stigma, style and ovary is the female part और स्टेमन और जो है वो उसका मेल पार्ट है। तो पॉलिनेशन के थ्रू जो है उसको इसके बीच में आना है ताकि वो ओवरी के पास पहुंच पाए। तब ओवरी के अंदर जब ये एंथर के जो फिलामेंट हैं यहाँ पे जो आ जाते हैं तो इसको हम बोल देते हैं फर्टिलाइजेशन। तो फर्टिलाइजेशन से क्या बन रहा है? फर्टिलाइजेशन से फ्रूट बनता है और सीड्स बनते हैं। सीड्स फर्दर नए प्लांट में बन जाते हैं और इसको कहते हैं जर्मिनेशन। इस प्रोसेस को कहते हैं फर्टिलाइजेशन। तो ये होता है। तो this is the sexual mode of reproduction in plants. तो प्लांट्स में इस तरीके से होता है sexual mode of reproduction. I hope आपको समझ में आया होगा। अगर आपने इस च-, मेरे इस लेक्चर को ध्यान से सुना है तो आप इससे जुड़े हुए सारे के सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे। क्वेश्चंस आपको इसी तरीके के मिलेंगे कि आपको कोई कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स टर्म्स होंगी, आपको वो तभी आप उसके आंसर कर पाएंगे जब आपने चैप्टर को समझ लिया है। अब जैसे अगर आपको ये पता रहेगा कि बायसेक्सुअल फ्लावर्स जो होंगे अ, वो कौन से प्लांट में हो सकते हैं, ये तो बड़ा फैक्चुअल क्वेश्चन हो गया। लेकिन बायसेक्सुअल फ्लावर वो होंगे जिसके अंदर दोनों, अ, जो हैं वो रहेंगे, अ, मेल और फीमेल पार्ट एक ही प्ला-, फ्लावर में रहेंगे। ओके, तो इस तरीके के क्वेश्चंस जो हैं ये आपको समझने पड़ेंगे। इसी तरीके के क्वेश्चन इस चैप्टर से आते हैं। So thank you so much and best of luck for your preparation.